हेलो फρέंड आज हम ननद भावी अमिलकर के आपको एक और रेसिपी बताएंगे तीखे चिट पटे और स्वादिस्ट पानी की रेसिपी इस लॉक्डॉन पानी पूरी की यह रेसिपी चलिए देखते हैं पानी की स्चटपटे रेसिपी को कैसे बनाते हैं बताशे का पानी बनाने के लिए हमें चाहिए थोड़ी सी हरी धन्या थोड़ी सी पुदीना थोड़ा सा कच्चा जीरा दो ग्रीन चिली हाफ इंच साइस अद्रप अब हम चीजों को मिक्सर में डाल करके अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे यहाँ पे हम इंडली को राद भर भीगो करके उसका पेस निकाल के रखा था उसको एड़ कर लेंगे यह हमारा धन्या पुदीने का पानी अब हम इसको डाल लेंगे अब हम इसमें आड़ करेंगे हाफ टी स्पून के लगबग चाट मसाला वन टी स्पून के लगबग इसमें हम भुना जीरा आड़ करेंगे पिसा हुआ हाफ टी स्पून रेड चिली पाउडर हाफ टीजपून के लगबग हम इसमें डालेंगे काला नमक उतना ही टीजपून हम यहाँ पर वाइड सॉर्ट भी डालेंगे सफेद नमक यहाँ पर हमने एक नीबू को काट करके रखा है अब हम इसको इसमें स्क्वीज कर लेंगे इसमें आप दो ग्लास ठंडा पानी मिला लेंगे अब इस विक्षे को अच्छे से मिला लेंगे आप देख सकते हैं इसका कितना अच्छा कलर आ गया है यह देखें कितना अच्छा पानी बनके रेडी हो गया है आप सोच रहे होंगे कि मैंने यहां पर यह मैस्ट पोटाटो क्यों ले रखे हैं पानी बहुत पतला लगता है अगर आप चाहें तो इसमें वन टेबल स्पून के लगबग इसमें मैस्ट पोटाटो एड़ कर सकते हैं ध्यान रहे आप इसे साफ हाथों से करें और इसे अच्छे से मिक्स कर दें देखें यह हमारा पानी बनके रेडी हो गया है अब हम करेंगे इसकी प्लेटिंग यह देखें हमारी पानी पूरी बनके रेडी हो गई है आएए आप भी खाएए और हम भी खाएं तो दोस्तों अगर आपने पानी पूरी के तीखे पानी को बनाना सीख लिया है और अब आपके घरवाले चाहते हैं मीठे पानी का आनल लेना तो आपको जादा मेनद करने के बिल्कुल जरुबत नहीं है आप इसी पानी में दो बड़े चमच इमली की मीठी चटनी डाल दें और देखे आपका मीठा चटपटा और तीखा पानी तयार है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही हमें कमेंट में लिखके बताएं कि आप नेक्स वीडियो क्या चाहते हैं नमस्कार